हलो गाइस पहले कुंड़ देजी में इस तो गाइस आज की न्यूज आपके लिए काफी कमाल की होने वाली है तो फाइनली एवेंजर इंफिडी वार का पहला कॉंडस पार्ड लीक हो चुका है जी हाँ ये कोई ओफिचिली लॉंच नहीं करा है ये लीक हो चुका है और इस कॉंडस पार्ड में इतिनी कमाल की चीजी है कि मेरा दिल खुश हो गया और इसलिए आज मैं आपके लिए करूंगा इसका 3D ब्रेकडाउन तो ये आपके लिए काफी यूनिक होने वाला वीडियो तो वो है ये कॉंडस पार्ड तो ये कॉंडस पार्ड काफी एच्छा लग रहा है और ये एक बोर्ड में बना हुआ है और इस पे से किसी ने दौर पर तो आप थौर पर देख रहे होंगे चोगा उसका थोड़ा उसका सूट उसमें बिल्गुल सेम है उसमें कोई चेंजिस ही नहीं है उसके बाद आते कैप्टन मावल तो फाइनली कैप्टन मावल जॉइन कर चुकी है एविंजर 4 की पुरी टीम को और देन इंपॉ लने निकलने में उनका पूरा फुल मैटल का हाथ जो कि काफी अच्छी लग रही है दर उसके बाद आयरेन मैं पर आते हैं उनका पुई मार्क सेम है उनके पास पुई टेक्नोलोजी वाला आर्मर है जो कि हमने एविंजर इंपिटी वार में देखा था देन उसके बाद आ पैटन पर थोड़ा से खुबरे खुबरे निशान है स्टार के चारो तरफ बगल में कैप्टैन की स्टाइल बदल चुकी है उसकी डाड़ी अट गई है शेविंग देन हिरी स्टाइल काफी अलग अट गई है और फुल कॉस्ट्म पूराना ओल्ड है पर थोड़े सी आपका देख रहा है आप नोटिस करेंगे एंटमेन का थोड़ा कॉस्ट्म चेंजिस हो चुका है यानि कि एंटमेन दवास के बाद इसमें थोड़े चेंजिस आए है उसके बाद पीछे आप देगी वार मशीन तो यह वार मशीन का 005 मार्क बन चुका है जी हाँ यह उसका है हलक का बड़ास नहीं कर पा रहा है और देन हलक अब मार्क रफेल उसे सिंपल हलक बन चुका है जी हाँ यानि कि मैं ब्रूस बैनर की बात कर रहा हूं यहाँ पर ब्रूस बैनर हलक बन चुका है और वह एविंजर 4 में पूरे टैम हलक बना रहेगा इससे यह पता चलता ह और देन उसके बाद आ जाते है नताशा रोवनओफ या लेगी ब्लैक बिड़ो पर तो ब्लैक बिड़ो की हेरिस्टाल चेंज हो जो की कलर चेंज हो चुका है कॉस्ट्म पुराना वाला आ चुका है जी हाँ तो से लगता है कि ट्रैम ट्रैवलिंग से करेक्टर कुछ पूराने टैप में चले गए है और कुछ नए टैप में आ गये है तो काफी सारे चेंजेस आई है बाद ऋएन अग पूरे फोटो की बात करें और पूरे बेकराउंड की बात करें तो सबसे important बात आप देखोगे कि पीछे जो दूंदा दूंदलापन देखाई दे रहा है कि ऐसा लग रहा है कि ये लोग Thanos के planet पर है जी हाँ time में back पर जाके क्योंकि पुरानी spaceship रखी हुई है जो कि हमने Avenger Infinity War में देखी थी जो कि Titan planet पर दबा हो चुकी थी तो मुझे लगता है कि ये सारे Avenger important सब Thanos से लड़ने गई है तो आपको क्या लगता है मुझे comment section में बताना और ये concept art बास्तो मी कमाल का लग रहा है तो गॉइस आच लिपस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो फ्ली लाइक comment शेयर करो जो वन देज वीडियो को नए देख रहा है या तो उस पर जोकर के हाथ मारो ये पैर मारो सब्सक्राइब करो बाबाई जारो